नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि रैब दी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, रैब दी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और रैब दी कैपसूल की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, रैब दी एक ब्रैंड नेम है, रैब दी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, Rab-D capsule के अंदर salt composition Rabiprazole 20 mg और Domperidone 30 mg होता है Rab-D capsule पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करता है Rab-D capsule का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्टी आने पर और उल्टी आने का मन होने पर Rab-D capsule का उप्योग किया जाता है RAPD capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ा से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है। जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी Dr. RAPD capsule को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो। इसलिए आपका Dr. RAPD capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा RAPD capsule का उप्योग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger Ellison syndrome को treat करने के लिए भी RAPD capsule का उप्योग किया जाता है। Jolinger Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में RAPD capsule की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में RAPD capsule की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वदस्त होने की समस्या हो सकती हैं। इसके अलावा RAPD capsule की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं। लंबे समय तक RAPD capsule का सेवन करने से यानी कई महीनों या कई सालों तक RAPD capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना RAPD capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार RAPD capsule को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है। RAPD capsule की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब RAPD capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से RAPD capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की रैप दी कैपसूल को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर रैप दी कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं। रैप दी कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। रैप दी कैपसूल की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रैप दी कैपसूल का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैब दी कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैब दी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रैब दी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं